नमस्कार दोस्तों मैं गुपाल और आप सभी का वेलकम करता हूँ अपने योट्यूब चैनल पे तो जैसे कि दोस्तों परदान मंत्री किसान समोन निधी के ताथ आपको 6,000 पर सलाना दिया जाता है तीन किस्तों में 2,000 रुपए करके तो ऐसे में दोस्तों किन किन को मिलेग का इस योजनों का लाप आज के इस वीडियों में संपुन एले लेसिस करके बता होंगा तो दोस्तों आप बने रहेएगा तो जैसे कि दोस्तों अगर आपके रजिस्टर मुबाइल में जो आपने पीम किसान समोन निधी ऑनलाइन करते हुआ प्रोवाइड किये थे तो उस से मतलब नहीं है दोस्तों किसी खिंश का हो अब किसी किए का नहीं हो तो इस मेंसेज का नहीं होगा तो दोस्तों, अतिश सिक्र मिलेगा 100% मिलेगा आप इसके लिए चिंता ना करें बिलकूल मिलेगा तो दोस्तों किना किन विख्तियों को नहीं मिलेगा तो आज किस वीडियो में आपको ANALYSIS करके बताओंगा तो चलिए computer के स्क्रीन में जैसे कि d stresses तो pmkisson.gov.in का जो official website है मैं वहाँ विजिच कर रहा हूँ तो जैसे कि दोस्तों मैं आपको थोड़ी सी जनकारी के लिए बता दो e-kvc के बारे में जैसे कि e-kvc is mandatory for pmkisson registered farmer split click e-kvc option in farmer corner for अधार वेस्ट और टोपी authentication and for biometric authentication contact nearest csc center तो दोस्तों इसके बारे में आपको detail में थोड़ा बता दो अगर आप suppose that kvc कर लेते हैं या नहीं करते हैं इससे फरक नहीं पड़ेगा बड़ दोस्तों जैसे मार्च का जो मंद होता है 2022 में अगर आप उसके बाद e-kvc नहीं करेंगे तो आपको इस योजनों का लाब नहीं मिलेगा 2000 रुपए आपका एकौन में credit नहीं किया जाएगा इस बात से आप 100 परसेंट वह तो 100% आपके एकौन में credit किया ही जाएगा बड़ दोस्तों इसके बाद अगर जो किस्त आता है अगर आप उसमें e-kvc नहीं करते हैं तो आपको इस योजनों का लाब नहीं मिलेगा इस बात से आप 100% भेरिफाई हो जाईए आज का जो वीडियो आए किस परपरस से आइसके बारे में मैं आपको बता दो तो दोस्तों इस योजनों का से कुछ इस तरह से आएगा तो दोस्तों यहाँ बिनिफेसरी स्टेटस ट्रेक करने के लिए आपको तिन ओप्सन दिया गया एक अधार नमर दूसरा आइकॉन नमर तिसरा मोबाल नमर तो जैसे कि मैंने मोबाल नमर सेलेक्ट किया उसके बाद यहाँ अपना मोबाल नमर इ इस सारे जितने चीछ यहाँ दिया गया इस्टेटस में अगर आपका ओके पाया जाता है तब आपको इस योजना का ला मिलेगा नहीं मिलेगा अगर कोई भी चीछ मिसमेच रहता है तो जैसे कि दोस्तों यहाँ देख सकता है रिस्टेशन इस्टेटस डण बता रहा अगर आपका डन नहीं राता है, तो आपको नहीं मिलेगा। अगर इन एक्टिव रहेगा तो थाप पर भी नहीं मिलेगा। Third option, PF SMS Bank में अगर आपको फार्मारीकरड हैज बिन एक्सप्टेट रहता है, तब आपको मिलेगा अगर फार्मर रिकॉडडेट हैज बेन रिजेक्टेट वाई पी एफ एमस बैंक रहेगा तो आपको इस रिजनों का अलाब नहीं मिला आपका अधार स्टेटस अधार नमर इच वेरिफाइड रहता है तभी आपको मिलेगा अगर अधार नमर इच नोट वेर रहता है अधार के साथ जो एकॉंट लिंग है एकॉंट नम्मर वो उसमें पैसा जाएगा आप इस बात से भी भी हो जाईए जैसे कि दोस्तों मैंने आपको बता दिया आप बात करता हैं एंस्टॉल्मेंट के बारे में जैसे कि इस वेक्ति का एक विक किस्त क्रेडिट नहीं देने की पूरी उम्मीद करूंगा तो में जैसे कि मेरे दिया वाजनकारी आपको अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजी अपने फ्रेंड्स के पास सेर कर दीजी अगर आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो सब्सक्राइब कर लिजिए बेल एकन में जाकर और वाले नोटिफिक्रेशन को प्रेस कर लिजिए इसी सापको पलपल की अपडेट मिलने वाला है तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद फिर मिलते हैं एक नए एनर्जी के साथ एक अगले वीडि बहुत वीडियो